कस्टिडी में लिया गया है इन में से नाम एक का नाम दिने उर्फ लंबू है और दूसरा उसका सहयोगी नावालिक है जिसका नाम मैं अभी ले नहीं रही और हम कालपनिक नाम उसको दे सकते हैं कोई वो भी दोनों ही पाठकपुरा के रहने वाले हैं जो बबरुआ का गाओ है विने उर्फ लंबू के का खेत इन बच्चियों के प्रवेत्रिक खेत से सटा हुआ है और वो नित्त प्रति दिन इन खेतों पर खेत की रखवाली करने पानी चड़ाने घांस निकालने इतियादी क के कामों से आता था और लोकडाउन के समय से अ उसका इन लड़कियों से परिच्चय हो गया था कड़ाई से पूच्चाच करने के उपरांत विने के दवारा पूरे घटना करम का खुलासा किया गया है उसके दवारा प्रति दिन की प्रियाओं के बारे में मालुम था वो भी उस हिसाब से अपने खेत पर जाता था खेतों पर ही बैठके दोनों आपस में बात करते थे दीरे दीरे विने को उस बच्ची से प्रेम हो गया और इसका उसने इजहार भी किया उसने बच्ची से उसका फोन नंबर भ देने से मना कर दिया गया और इससे प्रेम के इजहार को भी नकार दिया गया जिससे रुश्ट होकर उसने पहले उसस पर दवाव डालने की कोशिच की कि वो बार—बार प्रोपोजल देने से सम्भ़फता आ चिथ्थी भेजने से सम्भपता लड़की स्विकार कर लेगी लड़की द्वारा अपना नमबर देने से मना करने के उपरांत इर्शिया वश उसके द्वारा ये घटना करित की गई है उसके घर में मौजूद खेती के काम में इस्तमाल होने वाले कीपनाशब को उसके द्वारा पानी की बोतल में मिला कर रखा गया था कुछ नमकीन उसने अपने इस सहयोगी नाबालिक लड़के को भेज के मंगवाया था लड़कियां भी दुकान से उस दिन जो गाओं की एक दुकान है वहाँ से कुछ नमकीन खरीद कर गई थी इन लोगों ने विने के खेत के पास में बैठ कर नमकीन साथ में खाया काफी देर गपशब की और उसके बाद विने ने पानी की उस बोतल को अपनी उस दोस्त लड़की को दिया लड़की के पीने के बाद उसकी दोनों बहनों ने भी छीन कर वो पानी पिया विने ने उनको मना करने की कोशिश की लेकिन लड़कियों नहीं माना और तीनों ने उस पानी का सेवन किया पानी पीने के बार लड़कियां बेहोश हो गई और उनके मुझ से जाग आने लगा जिस पर विने और उसका साथी परिशान हो गए पैनिक में आ गए और उसके बाद वो वहां से भाग गए उसको कस्टेडी में लेके उसके बयानों की पुष्टी की जा रही है और उसकी नि परिशनों से एक दो जिन पहले कुछ ज़गा हुआ था या कोई बात भी तुछ है ऐसी सूचना हमें भी प्राप्थ हुई है लेकिन इसकी अभी तक तस्दीक नहीं हो पाई है और इस दिशा में भी टीम बेज के सत्यापन कराया जा रहा है यह कीट ना सक किस तरीके का था लेकिन उसने यह बताया है कि गेहों की बुवाई के समय इसतमाल होने वाला घर पर उपलब्ध की इतना शक का पैकेट उसने इस्तमाल किया है इसलिए उसने दो बतल पानी रखा था एक बाकी के लिए एक उस लड़की के लिए लेकिन जब इन दोनों लड़कियों ने अपनी बहन के हाथ से चीन कर पानी पीना चालू किया इसने रोकने की कोशिच की वो नहीं मानी तो यह यह नहीं बता पाया समजाहिरा तोर पर यह नहीं बता पाया कि पानी में कुछ मिला है तो इसने इसके कनफेशन के मुताविक इसने कुछ भी हाथ पर नहीं वांधा था लड़कियां जब यहोशो कर गिर गई उनके मुझ से जाग आने लगा तो इसने उठा के उनको उनके लाही के खेत में मेर्वेंड होके डाल दिया और वहां से दोनों भाग गये इनी दोनों को भागते हुए हमारे मुख्पीर के द्वारा देखा गया था परिवार वालों का अरोप था कि इनके हांट पाउं बंधे हुए थे उसी दो बट्टे से बंधे हुए थे और उन लोगों ने खोला उसे इसकी कोई ऐसा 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 एक परिवार के एक सदस से द्वारा दिया गया था परिवार के उस सदस से द्वारा मौके पर पहुँचकर सबसे पहले पहुँचकर बच्चियों को नहीं देखा गया था जो सबसे पहले मौके पर पहुँचे थे उनके पीछे एक बच्ची की मा भी पहुँची थी उस बच्ची के मा का स्टेटमेंट कल आया था पोस्टमॉटम की रिपोर्ट में किसी भी प्रकार का लाइगेचर मार्क या किसी भी प्रकार की अंटी मॉटम इंजुरी नहीं आई है आर ओपी द्वारा अपने कनफेशन में इस बात को नकारा गया है इस बात से उससे कड़ाई से पुछताज भी की गई थी लेकिन उसके द्वारा नकरा गया है चुकि उनके दोस्ताना संबंध थे वो रोज बैटके कुछ खाते पीते थे गपशब करते थे इसी विश्वास में बच्चियों ने उसका दिया हुआ नमकीन खाया उसका दिया पानी पिया और वो बात करते हैं जब पानी पीते ही वो गिर गए और उनके मुह से जाग आना शुरू हा तब यह पैनिक में उठके भागा है मैं कि इसमें और भी कुछ लोगों के शामिल होने की संभावना है अभी तक के घटना करम में जैसा परिस्तिती जन ने साक्ष हमें मिले हैं कल कॉंबिंग के दौरान जैसे साक्ष मिले थे और आज जो मुख्मीर की सूचना थी इन दो लोगों को ही दौरते हुए देखा ग लड़के ने बताईं क्या उसका क्रॉबरेटीव एविडेंस के तौर पर इसके द्वारा लाया गया नमकीन का पैकट कल कोंबिंग के दौरान फडौरा बरामत किया गया था पानी की बोतल भी फॉरेंसिक टीम के द्वारा बरामत की गई थी यदे पी उस समय हमें ये नहीं पता था एक खाली बोतल मौके से प्राप्त हुई थी इसके त्वारा पिया जाने वाला और खाया जाने वाला सिगरेट का बट और पान मसाले का पैकेट भी कॉम्बिंग के दोरान मौकाई वर्दार से फुरेंसिक टीम को बरामत हुआ था इसके CDR की अनालिसिस से भी मौके के समय घटना के समय में टेंटेटिव समय में जो ये समय बता रहा है उस समय CDR अनालिसिस में इसकी उपस्थिती उस जगा पर पाई गई है लड़कियों के पास क्या मोबाइल थे वहाँ पर तीनों लड़कियों के पास और इनकी कंटिनिवस बात होती थी जैसा कि इसने बताया है इसने लड़की से मुबाइल नमबर मांगा था लेकिन लड़की के द्वारा अपना मुबाइल नमबर नहीं दिया गया था और इसको जटक दिया गया था लड़का जो बिने हैं वो धानुक जाती से हैं और जो इसका दूसरा साथी है वो रावत जाती से हैं रावत जाती से हैं